अस्सलामुअलैकुम स्टूडेंट्स, मैं आपको वेलकम करता हूँ VU expert teaching YouTube channel पर। जैसा कि आप सबको मालूम है, आज से जो है वो मिड टर्म एग्जाम जो है वो स्टार्ट हो रहे हैं। तो मिड टर्म एग्जाम से रिलेटेड किस तरीके से आपने अपना पेपर जो है वो अटैम्प्ट करना है और लास्ट टाइम पे कैसी उसकी प्रिपरेशन करनी है, उसके हवाले से जो है ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। बहुत ही छोटी सी वीडियो होगी, लेकिन इसके अंदर जो टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको बताऊँगा, अगर आप उस पर अमल कर लेते हैं तो मैक्सिमम चांसेस है कि आप अच्छे स्कोर जो हैं वो एग्जाम के अंदर कर सकते हैं। तो आज के इस लेक्चर के अंदर या इस वीडियो के अंदर जो वीडियो के अंदर जो टॉपिक हम कवर करेंगे उसमें नंबर वन टॉपिक होगा the best way to attempt the paper, कि आप किस तरीके से अपना पेपर जो है वो अटेम्प्ट करें कि मैक्सिमम मार्क्स आ जाएं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन से हो सकते हैं, कौन से टॉपिक इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, कौन सी एक्टिविटी इंपॉर्टेंट है। एक्टिविटी से मुराद यहाँ पर यह है कि मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ आती हैं, जैसे कि क्विज़ आते हैं, असाइनमेंट आते हैं, जीडीपी आती है, उसके बाद मिड टर्म आता है एंड then final term तो बिल्कुल अलग आपका पेपर होता है जिसकी सिक्सटी परसेंट वेटेज होती है। और ग्रेडिंग स्कीम क्या होती है, ग्रेडिंग स्कीम को बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो let go कर देते हैं, उसको देखते नहीं हैं। तो आइए आज हम उसकी भी डिटेल में बात करेंगे। यहाँ पर मेरे चैनल के अंदर अगर आप जाएँ तो प्लेलिस्ट पे VU expert teaching channel को आप यूट्यूब पे सर्च करें, उसके बाद आप जब वो चैनल आ जाए तो उस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद प्लेलिस्ट में जाएँ, प्लेलिस्ट में एक प्लेलिस्ट बनी हुई है exam tips and trick, quizzes, assignment और जीडीपी के नाम से। उसमें आप क्लिक करेंगे तो उसमें दो वीडियोस पहले से मौजूद हैं, ये वीडियो नंबर थ्री है, दो वीडियो पहले से मौजूद हैं कि आप एग्जाम की किस तरीके से प्रिपरेशन कर सकते हैं, किस तरीके से प्लान कर सकते हैं, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देख लीजिएगा। तो आइए आज की इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने क्या करना है, आपने गूगल सर्च बार पे जाना है और यहाँ पे लिखना है VU exam demo. उसके बाद जो पहला वाला लिंक है इसको आपने ओपन कर लेना है। जैसे यहाँ पे ये लिंक मैंने ओपन किया हुआ है तो यहाँ पे आपने स्टार्ट डेमो के बटन पे क्लिक करना है। जब आप स्टार्ट डेमो के बटन पे क्लिक करते हैं तो जब आप एग्जामिनेशन सेंटर में होते हैं तो वहाँ पे यहाँ पर जैसे ही स्टार्ट होता है आपका पेपर, जैसे ही टाइम हो जाता है तो यहाँ पे आप अपनी आईडी डालते हैं। आईडी डालने के बाद यहाँ आप अपना पासवर्ड डालते हैं और लॉगिन कर लेते हैं। मैं अभी सिर्फ आपको एक प्रोटोटाइप, एक ट्यूटोरियल दिखा रहा हूँ, इस वजह से यहाँ पे गेस्ट और उसकी लॉगिन आईडी मैंने डाली है, यहाँ पे मैं एंटर कर देता हूँ। उसके बाद इंस्ट्रक्शंस आ रही होती हैं, यहाँ पे होता है कि कौन सा सॉफ्टवेयर आप यूज़ कर सकते हैं, क्या चीज़ें यूज़ कर सकते हैं, पेपर का ड्यूरेशन क्या है, सारी चीज़ें क्या हैं। तो यहाँ पे जो पेपर का ड्यूरेशन है वो सिक्सटी मिनट्स होगा। सिक्सटी मिनट्स के अंदर आपने जो है वो अपने पेपर को पूरा करना है और वो सब्जेक्टिव और एमसीक्यूज़ में जो है वो डिफाइन होगा। कि आप यहाँ पर एक चीज़ है कि आपने बैक बटन नहीं दबाना है। जो स्टूडेंट्स हो, यानी कि जब आपका क्विज पेपर जो है वो स्टार्ट हो जाए तो आपने बैक बटन को नहीं यूज़ करना है। इन चीज़ों को आपने भूल जाना है। ये जो बार है यहाँ पे बुक मार्क्स के ऊपर ये जो बार है इसको आपने भूल जाना है, इसको आपने यूज़ नहीं करना है। जितने भी बटन्स वगैरह आपने यूज़ करने हैं वो सारे यहाँ पे यूज़ करने हैं। और जैसे ही आप इंस्ट्रक्शन के पैनल पे भी होंगे तो ये देखें आपका जो टाइमर है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपने टिक मार्क करना है कि मैंने ये सारी इंस्ट्रक्शंस पढ़ ली हैं, सारी चीज़ें कर ली हैं। उसके बाद आपने अपने पेपर को स्टार्ट कर देना है।
अब देखिए जब आप पेपर स्टार्ट करते हैं तो पेपर का इंटरफेस कुछ इस तरीके का होता है। इस तरीके का इंटरफेस क्या होता है कि यहाँ पे जैसे C S double zero one दिया हुआ है कि कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी लाइसेंस जो है उसकी बात कर रहे हैं। यहाँ पर यहाँ पे किस टाइम पे आपने लॉगिन किया है, यहाँ पे आपकी पिक्चर आ रही होगी या आपके मार्क्स आ रहे होंगे कि कौन सा मार्क कितने मार्क्स के आपका क्वेश्चन है क्या। बहुत से स्टूडेंट्स क्या करते हैं इसको इस तरीके से दबा के साइड पे कर देते हैं, ऐसा आपने नहीं करना है, इसको आपने इस तरीके से कर देना है। हाँ, अगर आपको कोई मसला हो रहा है तो आप क्या कर सकते हैं, कीबोर्ड पे कंट्रोल का बटन दबा के स्क्रोलर को आप ऊपर की तरफ करेंगे तो ये जूम होना शुरू हो जाएगा। आप इसको स्क्रोलर को जो माउस के ऊपर जो व्हील होता है उसको आप जब ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो ये जूम होगा और नीचे की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो ये माइनस होगा। अगर आपको सही नज़र नहीं आ रहा तो आप स्क्रॉल अप या स्क्रॉल डाउन कर सकते हैं कंट्रोल के बटन को दबा के, ठीक है। उसके बाद जैसे यहाँ पे क्वेश्चन आ रहा है, पहले आपको एमसीक्यूज मिलेंगे। मिड टर्म के अंदर जो है वो तीस एमसीक्यूज हैं और उसके बाद मेरे ख्याल से छः एज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे। और अब इस तीन एमसीक्यूज, तीस जो एमसीक्यूज हैं इसमें से जो है वो बाईस एमसीक्यूज जो हैं वो उनके नंबर आपके पास काउंट होंगे। इससे मेरा क्या होती है, जो आपकी अनाउंसमेंट आई हुई है एलएमएस पे वो आप देख लीजिएगा। एलएमएस पे आके आप किसी भी सब्जेक्ट के अनाउंसमेंट पे क्लिक करेंगे तो वो आपको डिटेल दिख जाएगी। तो आप अब आपने तीस एमसीक्यूज आपके पास आए हैं तो आपने बाईस एमसीक्यूज करने हैं। यहाँ से मैं कैलकुलेटर खोल लेता हूँ आपको और डिटेल में समझा दूँ। जैसे तीस एमसीक्यूज आए हैं आपके तो आपने पूरे तीस एमसीक्यूज करने हैं, लेकिन अगर आप तीस में से आपके जो है वो आठ एमसीक्यूज गलत हो गए, ठीक है, तो इसमें से आठ माइनस कर लेते हैं तो ट्वेंटी टू हो गए, सही है। तो ट्वेंटी टू ही आपके टोटल नंबर हैं, यानी कि आठ एमसीक्यूज गलत हो जाएंगे तो आपके नंबर नहीं कटेंगे। नंबर आपके कैसे कटेंगे, जैसे आपने तीस एमसीक्यूज किए और उसमें से जो है वो नौ आपके गलत हो गए, ठीक है, तो आपको बाईस में से इक्कीस नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। टोटल नंबर जो है वो आपके एमसीक्यूज के वो ट्वेंटी टू हैं, लेकिन आपको एमसीक्यूज दिए गए हैं तीस। तीस में से आठ जो है वो कुछ स्टूडेंट या आपने बाईस करने हैं, लेकिन एग्जाम अनाउंसमेंट के अंदर क्या लिखा हुआ होता है कि बाईस बेस्ट सेलेक्ट होंगे, ठीक है। अगर आपने तीस के तीस एमसीक्यूज क्लिक की, अगर आपने डायरेक्ट आठ एमसीक्यूज बिल्कुल ही छोड़ दिए कि यार ये तो मुझे आता ही नहीं है चलो मैं छोड़ दूं, अगर आपको नहीं आता तो आप तुक्का मार लें, उसको बिल्कुल छोड़े नहीं, ठीक है। तो उससे क्या होगा कि आपने तीस में से आपने सारे एमसीक्यूज किए, ठीक है, तीस में से आपके जो है वो आठ गलत हो गए तो आपको बाईस पूरे के पूरे नंबर मिल जाएंगे। लेकिन आपने अगर तीस में से आठ बिल्कुल ही छोड़ दिए, उस पर क्लिक ही नहीं किया, तो आपके मार्क्स स्टार्ट ही बाईस से होंगे और उसमें से कुछ गलत होंगे तो आपके कम मार्क्स मिल जाएंगे। तो इसमें नेगेटिव मार्किंग कोई नहीं होती, ठीक है। तो आपने जो है वो सारे एमसीक्यूज क्लिक करने हैं। दूसरा एक ट्रिक क्या हो गई, यहाँ पे आपने जैसे इस पे अब ये क्वेश्चन आया, which of the following is not advantage of computer, efficiency, reliability, safety और फास्ट रिजल्ट्स, ठीक है, कि कंप्यूटर का एडवांटेज क्या है, एफिशिएंसी, रिलायबल होता है, सेफ्टी होता है, तो ये इतना वो नहीं, आप एमसीक्यूज को पढ़ा करें। अब देखें एक एमसीक्यूज के लिए एक मिनट का टाइम है, तो आपने शुरू में क्या कोशिश करनी है कि एक मिनट में आपने एमसीक्यूज कर लेना। अगर तो आपको उसका आंसर आता है तो आपको डायरेक्टली पता चल जाएगा, अगर आंसर नहीं आता तो आपने क्या करना, ऑप्शन देखना है, फास्ट रिजल्ट, हाँ फास्ट रिजल्ट तो अगर कोई इंसान तेज काम करता है तो वो भी निकाल सकता है, सेफ्टी हम सेफली भी काम करते हैं, एफिशिएंसी यहाँ पर हो सकता है तो एफिशिएंसी आप सिलेक्ट करके सेव कर देंगे, ठीक है। एक और ऑप्शन यहाँ पे दिया गया, अगर जिस क्वेश्चन का आपको अब मैं नेक्स्ट करूंगा ना तो ये देखें यहाँ पे जो है वो ग्रीन हो गया, ठीक है। लेकिन मैं आपको एक और चीज़ दिखाता हूँ, अगर कोई एमसीक्यूज आपने किया और आपको उसका आंसर जो है वो ऐसा लग रहा है कि ये आंसर शक में है आपके, ये ठीक नहीं है, आपको आता नहीं, तो आप इसको फ्लैग कर देंगे, ठीक है। फ्लैग करके आप आगे बढ़ जाएंगे तो अब क्या क्या हो जाएगा, ये पर्पल कलर का आ रहा होगा, ठीक है। तो आपने क्या करना है, जब आपने सारे एमसीक्यूज कर लिए, ठीक है, एमसीक्यूज के बाद आपने देखा हाँ यार ये फ्लैग हुआ हुआ, तो एंड में आपने यहाँ पर आना है, फिर आपने सोचना है, अगर आपके पास टाइम हुआ तो आपने सोचना है, वरना आपने एमसीक्यूज पर टाइम ज़ाया नहीं करना। दूसरा क्वेश्चन, आपने एमसीक्यूज के क्वेश्चंस को लाजमी पढ़ना है, ठीक है। अब आप देखें which of the following advantage of computer, आपने याद रख लेना है कि एडवांटेज ऑफ कंप्यूटर के हवाले से सवाल आया। दूसरा आपने याद कर लेना है कि हाँ भाई मेरा दूसरा सवाल कौन सा आया कि डेटा स्टोर के हवाले से सवाल आया है, तो कौन सी डिवाइस डेटा स्टोर के लिए काउंट होती है। उसके बाद आपने माउस के बारे में याद कर लेना। अब आपने देखते ही आना कौन से एमसीक्यूज आए। डायरेक्ट कुछ स्टूडेंट जो है वो सब्जेक्टिव पे जंप करते हैं, यहाँ से आपने सब्जेक्टिव पे जंप नहीं करना। देखिए अभी जैसे मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस पे आ गया हूँ, तो आपने क्या करना है, यहाँ पे देखना है कि सिस्टम क्लॉक रिप्रेजेंट। अब आप जब सारे एमसीक्यूज करते हुए आएंगे तो आपको याद होगा हाँ यार सिस्टम क्लॉक से रिलेटेड, अब आपको बिल्कुल भी नहीं पता कि सिस्टम क्लॉक क्या होती है, ये क्वेश्चन आपको आता ही नहीं है, लेकिन आप इससे रिलेटेड एमसीक्यूज देखते हैं। वहाँ एक मिसाल ले लें कि ये सवाल जो है वो है कि एडवांटेज ऑफ कंप्यूटर के हवाले से ये सवाल है, ठीक है। अब यहाँ पर आप आए और आपने देखा, एक अज्यूम कर लें कि यहाँ पर है what is the advantages of computer. अब आपको याद आया कि मैंने एक एमसीक्यूज देखा है एडवांटेज ऑफ कंप्यूटर के हवाले से, तो आप क्या दे सकते हैं कि भाई एडवांटेजेस ऑफ कंप्यूटर में एफिशिएंसी आ सकती है, रिलायबिलिटी आ सकती है, सेफ्टी आ सकती है, फास्ट रिजल्ट आ सकता है। तो एक दो तीन चार एमसीक्यूज आप, आपको ऑप्शंस दिए हैं, तो आपने क्या करना है, following are the advantages of computer. Subjective question को इस तरीके से आपने अटेम्प्ट करना है कि उस एमसीक्यूज में जो ऑप्शन दिए हैं उन ऑप्शंस की हेल्प लेते हुए आपने कुछ ना कुछ लिख देना है। अब उससे क्या होगा कि हाँ यार आपके कुछ तो एडवांटेजेस बन जाएंगे। इन शॉर्ट मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आपने जब अपना पेपर अटेम्प्ट करना है तो एमसीक्यूज से रिलेटेड अगर कोई सब्जेक्टिव क्वेश्चन आया है, वो टॉपिक मिलता है, तो आपने वहां से उसको सर्च करके दे देना है। मैं बहुत से स्टूडेंट्स होते हैं वो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा एफिशिएंसी समझते हैं कि दो घंटे का फाइनल का पेपर है तो आपने आधे घंटे में कर दिया। अब बहुत से स्टूडेंट्स ये भी होते हैं कि यार पेपर मेरा इतना अच्छा नहीं हुआ था लेकिन रिजल्ट बहुत अच्छा आया। कि ऐसे स्टूडेंट्स क्या करते हैं, आप जितने भी सीनियर स्टूडेंट्स हैं VU के पूछेंगे तो वो कभी भी पेपर को ब्लैंक छोड़ के नहीं आते। अब सब्जेक्टिव क्वेश्चन में छह क्वेश्चन है, छह में से आपने चार करने हैं, तो कुछ स्टूडेंट क्या करते हैं वो दो क्वेश्चन बिल्कुल ही ब्लैंक छोड़ देते हैं। तो आपने देखिए क्या करना है, एमसीक्यूज को इस तरीके से अटेम्प्ट करना है। मैं दोबारा से आपको बताता हूँ, आपको सवाल का जवाब नहीं आता, आप देखें कौन सा बेस्ट ऑप्शन लग रहा है उस पर क्लिक करें, सेव करने के बाद आप फ्लैग कर दें और उसको आगे बढ़ जाएं। उसके बाद अगला क्वेश्चन करें, जो आपको आता है उसको आप फ्लैग ना करें, उसको सिर्फ ग्रीन कर दें। जैसे ये वाला क्वेश्चन आया, आपको पता है कि यहाँ पर जो है मेरे पास ये ऑप्शन ठीक है, आपने यहाँ से सेव किया, क्वेश्चन ग्रीन हो गया, आप आगे बढ़ गए, ठीक है। उसके बाद आपने अगला क्वेश्चन किया, आपको लगता है ये वाला ऑप्शन ठीक है, आपने सेव किया, आप आगे बढ़ गए। ऐसे आप सारे क्वेश्चन करेंगे तो एंड में क्या होगा, कुछ एमसीक्यूज ग्रीन होंगे, कुछ पर्पल होंगे। जो ग्रीन होंगे उनको देखने की जरूरत नहीं है, जो पर्पल होंगे उन पर आप क्लिक करें, उनका ऑप्शन एंड में अगर आपके पास टाइम है देखें एंड देन उसको कर लें। अगर एंड में आपको कोई सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं आता, आपके पास टाइम है, आप एमसीक्यूज को गो थ्रू करें, उसमें से जो लगता है आपको कि ये ऑप्शंस एमसीक्यूज इस क्वेश्चन से, इस सब्जेक्टिव क्वेश्चन से रिलेटेड है, उसको आप कर लें, ठीक है। एक तो ये ट्रिक इस तरीके की होगी कि एग्जाम सॉफ्टवेयर के अंदर आपने क्या चीज़ें करनी है, बैक का बटन यूज नहीं करना, दूसरी चीज़ें यूज नहीं करनी, ठीक है।
उसके बाद एलएमएस के अंदर क्या ट्रिक्स हो सकती हैं, आपने अपने एलएमएस के अंदर आना है। एलएमएस के अंदर आने के बाद आपने असाइनमेंट पे क्लिक करना है। असाइनमेंट जीडीपी अगर आपकी आ गई है आपने उस पर क्लिक करना है, ठीक है। जैसे असाइनमेंट पे क्लिक करें, आपने असाइनमेंट फाइल को यहाँ से डाउनलोड कर लेना है और अपने हैंडआउट्स के अंदर उस टॉपिक को सर्च करना है कि किस टॉपिक से ये असाइनमेंट आया है। जैसे वो असाइनमेंट लेक्चर नंबर थ्री से आया है तो अब आपको एग्जाम के अंदर लेक्चर नंबर थ्री को प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि उससे उन्होंने असाइनमेंट ले लिया है। मैक्सिमम चांसेस हैं कि जो आपका सब्जेक्टिव और एमसीक्यूज आए पेपर के अंदर उसके अंदर लेक्चर नंबर थ्री इंक्लूडेड ना हो, ठीक है। तो जिस चीज़ से असाइनमेंट आ गई है और जीडीपी आ गई है उसको अटेम्प्ट करने की आपको बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी चीज़ों की आप तैयारी कर लें, अगर आपके पास टाइम है तो आप उसकी भी तैयारी करें, अगर टाइमिंग नहीं है तो दूसरी की तैयारी कर लें। दूसरा, आप अपने हैंडआउट्स लाजमी रीड करें, पास पेपर्स की तरफ ना भागें। VU के अंदर क्या होता है कि जितने भी फैकल्टी मेंबर हैं वो अपने हर दफ़ा एग्जाम सॉफ्टवेयर के अंदर नए सवाल डालते हैं, नए एमसीक्यूज डालते हैं, ठीक है। तो वो क्या होता है कि नए सवाल और नए एमसीक्यूज जब वो डाल रहे होते हैं तो उसी में से आ रहा होता है पेपर। बाज़ औक़ात कुछ पेपर्स के अंदर पास पेपर चल जाते हैं, जैसे पाकिस्तान स्टडीज़ है, इस्लामियात है और सी एस वन ज़ीरो वन है, जो बिल्कुल बेसिक पेपर्स हैं उसके अंदर वो क्या चीज़ें पूछ सकते हैं। जैसे पाकिस्तान स्टडीज़ है, उसका इस्लामियात है, उसका सिलेबस जो वर्चुअल यूनिवर्सिटी का दस साल से वही चलते हुए आ रहा है, तो उसके अंदर वो क्या नए सवाल बनाएंगे, वो क्या दूसरी चीज़ें करेंगे, तो उसमें पास पेपर से लग जाता है। ये जो टेक्निकल क्वेश्चंस होते हैं, कॉन्सेप्चुअल पेपर होते हैं, M G T five one zero, M G T six one zero और ऐसे जो मैनेजमेंट, एजुकेशन और दूसरी डिग्री से जो रिलेटेड कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चंस होते हैं उसके अंदर पास पेपर्स या पास एमसीक्यूज कोई हेल्प नहीं करते आपकी। तो आप हैंडआउट्स रीड करें और शॉर्ट लेक्चर्स पूरे पूरे लें, आपकी जितनी अच्छी हैंडआउट पे ग्रिप्ट होगी उतना अच्छा पेपर दे सकते हैं। दूसरी एक अहम चीज़, आपने अपने किसी भी कोर्स को जहाँ से, जैसे इस कोर्स को सेलेक्ट कर लिया, सेलेक्ट करने के बाद आपके पास इस तरीके का लेआउट आ रहा होता है। यहाँ पे आपने आके असेसमेंट स्कीम पे क्लिक करना है। जब आप असेसमेंट स्कीम पे क्लिक करेंगे तो आपके पास जो है वो इस तरीके की आपकी असेसमेंट स्कीम जो है वो आ रही होगी, ठीक है। इस असेसमेंट स्कीम के अंदर आपने क्या करना है, असेसमेंट स्कीम के अंदर आके आपने अपनी ग्रेडिंग स्कीम के ऊपर क्लिक करना है। ग्रेडिंग स्कीम को आपने देखना है कि ग्रेडिंग स्कीम के अंदर आपको क्या क्या चीज़ें दी गई हैं, उन ग्रेडिंग स्कीम को आपने जो है वो फॉलो कर लेना है। अब अगर आप अपनी असेसमेंट स्कीम को देखें, यहाँ पर देखें मिड टर्म जो है वो उसके अंदर 25% मार्क्स दिए गए हैं और क्विजेज जो हैं उसके अंदर जो है वो 9% मार्क्स दिए गए हैं और आपके असाइनमेंट जो है इसके अंदर 3% मार्क दिए गए हैं और आपका डिस्कशन जो है इसके अंदर जो है वो 3% मार्क्स दिए गए हैं और फाइनल आपका जो है वो 60% है। अब आपने जीडीपी और असाइनमेंट के ऊपर जो है वो कम मेहनत करनी है, क्विजेस के ऊपर थोड़ी ज़्यादा मेहनत करनी है और ज़्यादा मेहनत जो आपने करनी है वो मिड टर्म के ऊपर करनी है। आप इस असेसमेंट स्कीम के हिसाब से अपने जो ग्रेडिंग एक्टिविटीज़ है उसको अहमियत दें। जैसे मिड टर्म है उसको आप बहुत ज़्यादा अहमियत दें कि उसमें 25% मार्क्स हैं। उसके बाद आपने जो है वो सेकंड प्रायोरिटी पे जिसको रखना, फर्स्ट प्रायोरिटी पे आपने फाइनल टर्म को रखना है कि इसमें आपने बहुत ज़्यादा मेहनत करनी है। सेकंड प्रायोरिटी पे आपका मिड टर्म होना चाहिए क्योंकि उसके 25% मार्क हैं। उसके बाद जो है वो क्विजेज हैं, इसके 9 मार्क्स हैं। उसके बाद असाइनमेंट और जीडीपी जो है वो इसके थ्री थ्री परसेंट मार्क है। बहुत से स्टूडेंट क्या कर रहे होते हैं, असाइनमेंट के ऊपर इतनी मेहनत कर देते हैं कि उनके क्विज कंप्रोमाइज हो जाते हैं, और वो जीडीपी के ऊपर इतनी मेहनत करते हैं कि उनके मिड टर्म कंप्रोमाइज हो जाते हैं। तो आपने क्या करना है कि इस ग्रेडिंग स्कीम के अकॉर्डिंग आपने जो है वो मेहनत करनी है। ऐसा नहीं हो कि आपने जो है वो बहुत ज़्यादा ऐसे मेहनत करना शुरू कर दी कि आपको आप बिल्कुल देख ही नहीं रहे कि कौन सी चीज़ पे मेहनत करने की ज़रूरत है, कौन सी चीज़ पे मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। आपने जो है वो देख दाख के इसकी बिल्कुल जहन में रखते हुए जो है वो आपने स्ट्रगल करनी है, हार्ड वर्क करना है कि कौन सी एक्टिविटी के कितने ज़्यादा मार्क्स हैं उसके ऊपर आपने जो है वो 100% हेल्प करनी है। ठीक है, तो ये थी गाइस आज की वीडियो। इस वीडियो के अंदर एंड के अंदर अभी जैसे यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा अपनी राइट और लेफ्ट साइड के ऊपर कि एंड स्क्रीन के अंदर या थोड़ी देर में नजर आ जाएगा कि एक वीडियो है 20% रूल से रिलेटेड। ये वर्चुअल यूनिवर्सिटी के अंदर असाइनमेंट, क्यूजीबी, क्विज, जीडीपी, इन सारी चीज़ों की अहमियत है। हालांकि इनकी ग्रेडिंग स्कीम कम है लेकिन इनकी सबकी अहमियत है। अगर आपके जीडीपी के अंदर 0 नंबर आ गए, ये तीन चीज़ें जो हैं डिस्कशन, असाइनमेंट और क्विजेस और मिड टर्म, इन चार चीज़ों को जो है मिला के एक ग्रेडेड एक्टिविटी बनती है कलेक्टिवली और इनकी एक ग्रेडेड एक्टिविटी बनती है। तो इन सबके अंदर आपके 20% मार्क्स लाजमी होने चाहिए और इनके अंदर आपके 20% मार्क्स लाजमी होने चाहिए। अगर आपने फाइनल के अंदर 100 आउट ऑफ 100 स्कोर कर लिया, ठीक है, लेकिन आपके इसके अंदर जो है वो 20% मार्क्स नहीं है, 19% मार्क्स हैं, तो भी आप फेल हो जाएंगे। बहुत से स्टूडेंट लास्ट टाइम जो बहुत ज़्यादा खलखत फेल हुई थी तो बहुत से स्टूडेंट ने एहतजाज किया और मसले मसाइल किए, लेकिन वो 20% रूल को स्ट्रिक्टली फॉलो किया था वर्चुअल यूनिवर्सिटी ने, इस वजह से स्टूडेंट ज़्यादा फेल हो गए थे। तो 20% रूल क्या है उसकी मैंने सारी वीडियो फुल्ली डिफाइन किया है उसको, तो यहाँ पे आपको राइट साइड के अंदर वो वीडियो नजर आ जाएगी थोड़ी देर के अंदर, उस पर क्लिक करके आप 20% रूल जो है वो देख सकते हैं। दूसरा, इसी वीडियो के अंदर जब आप 5 मिनट्स पे पहुंचते हैं तो ऊपर आई बटन पे एक पॉपअप आता है आपके पास कि एग्जाम किस तरीके से आप अच्छे तरीके से दे सकते हैं, एग्जाम की टिप्स एंड ट्रिक्स के एक वीडियो है वो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे 20% रूल के साथ एक और वीडियो आ रही है किस तरीके से आप बेस्ट अपने एग्जाम्स की तैयारी कर सकते हैं, तो उन वीडियोस को आप देख सकते हैं। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक दुआओं में याद रखिएगा। अगर आपको वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है काइंडली वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि अभी हम पास पेपर और एमसीक्यू से रिलेटेड वीडियोस बनाएंगे तो वो वीडियोस देखें और आपकी इससे हेल्प हो सके। आज की वीडियो इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। जब तक दुआओं में याद रखिएगा।